एल एसी की कलत तरफ एक कैम लेकिन हो सकता है कि लेटनेंट सिंग का स्क्वार्ड वहा कैद हो एक टेंट लालटेन की रोजनी में चमक रहा है ये तलाश शुरू करने के लिए एक अच्छी जगा हो सकती है उस जोटे से टेंट की तंग जगा में एक साइट टेबल, एश्ट्वे, एक जलती हुई सिगरेट और कुछ बक्सों के ऊपर गैस वाली लालटेन रखी दी पर सबसे ज़रूरी था एक कैदी जो रसी उंसे बंधा हुआ था रवी, लेटनेंट सिंग की डुकड़ी का सबसे कम उम्र का जवान, जिसे इतनी बुरी तरह पीटा गया के उसका चहरा काला और नीला पड़ गया, उसमें शायद थोड़ा होश बाकी था सर, उन्होंने दुसरों को बंधी बना दिया रवी ने कहा, रिपोर्ट बाद में फॉजी, पहले तुम्हें छुडाना होगा नहीं सर, बुज़ों को अपके मुझ से ज़्यादा जरूरत है, मैं किसी को पीछे नहीं छोड़ता फॉजी लेटनेंट सिंग, रवी के पैरे से रसी खोल में लगते है तेरो बे सर, पीछे देखे रवी निकलने की आवाज के साथ, हवा में तुझ भूट भैल जाती है रवी निकलो यहां से लेटनेंट सिंग रवी को खोलना चाहते है पर देखते हैं कि वो बेखोश है रवी कोई पर तिक्रिया रही लेटनेंट सिंग लड़ रहे थे पर जवान तब तर बुरी तरह बेखोश हो गया था लेटनेंट सिंग उस जलके टेंट से बच निकले रवी की यह शब्द लेटनेंट सिंग के कानों में गूझ रहे थे लगता है आज मुझे लिसी के उस्वार जान होता है लगता नहाँ लगता है लगता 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 चर बात प्ड़ी हो नहीं जज़ हो कि नहीं बंखु़